बच्चों, हम लोग पढ़ रहे हैं ट्रेडिशनल EMBROIDERIES ऑफ इंडिया। पांचवी वीडियो में हम अभी तक जो पढ़ चुके हैं उसके बाद आने वाली अगली ट्रेडिशनल EMBROIDERIES पढ़ेंगे। आज की हमारी ट्रेडिशनल एम्ब्रॉयडरी है कसूती ऑफ कर्नाटका। कर्नाटक दक्षिण भारत का एक प्रदेश है। कर्नाटक या मैसूर की कसूती कढ़ाई विश्व प्रसिद्ध है। इसके नमूने व कला महिला जगत से लिए गए हैं। कसूती कढ़ाई मैसूर के लोगों, रिवाजों, परंपराओं व पेशे की अभिव्यक्ति है। यह कला मनुष्य की आंतरिक इच्छाओं को उनकी कल्पनाओं के रूप में वस्त्र पर उकेर कर बनाई जाती है। इस कला को सीखने की इच्छा उच्च, मध्यम व निम्न तीनों श्रेणियों की महिलाओं में समान रूप से है। कसूती का अपना इतिहास है। इंदिरा जोशी के अनुसार भारत में गुप्त वंश की समाप्ति के बाद से छठी व दसवीं शताब्दी, छठी से लेकर दसवीं शताब्दी स्वर्णकाल थी, जब चालुक्य वंश ने बादामी पर शासन किया। तब कला संस्कृति व रिवाजों की दृष्टि से कलाओं को, कलाओं का पुनरुद्धार किया गया। कहा जाता है कि कसूती ऑस्ट्रिया की कढ़ाई से समानता रखती है, अतः हंगरी व स्पेन की कढ़ाई जैसी लगती है। कसूती का ओरिजिन तो ज्ञात नहीं, ना ही किसी ऐतिहासिक अवशेषों में रिकॉर्ड मिलता है, ना ही साहित्य में इसकी जानकारी है। कसूती शब्द का विश्लेषण कई हाथ से सूती यानी कॉटन वस्त्र पर थ्रेड से किया गया कार्य है, यानी कॉटन वस्त्र पर हाथ से किया गया थ्रेड का कार्य यानी कसूती। सत्रहवीं शताब्दी में जब मैसूर पर महाराजा ने शासन किया तो इस क्षेत्र की स्त्रियाँ चौंसठ कलाओं में पारंगत थी, जिनमें कसूती भी एक थी। स्त्रियों की कला विभिन्न मंदिरों, गुफाओं, महलों, इमारतों और सुंदर शिल्पकला के नमूनों, पारंपरिक त्योहारों, पर्वों से प्रेरणा प्राप्त करके विकसित हुई और फली फूली। स्त्रियों ने अपनी कलात्मक जिज्ञासा को छोटे-छोटे वस्त्रों पर कढ़ाई करके कसूती के रूप में प्रदर्शित किया था। उस समय यह कला एक व्यक्ति व पीढ़ी से दूसरे व्यक्ति व पीढ़ी को स्थानांतरित होती गई। मुख्य रूप से इसमें शिव और शिवा की तस्वीर बनाई जाती थी। खाली समय में दादी द्वारा अपनी पोती, बहुओं, बेटियों व पड़ोस की औरतों को यह कला सिखाई जाती थी। पुराने समय में यह रिवाज था कि दुल्हन कसूती कढ़ाई की काली साड़ी पहने, इस साड़ी को चंद्रकली साड़ी कहा जाता था। परंपरागत रूप में भी यह कढ़ाई साड़ी व ब्लाउज पर ही की जाती थी। दक्षिण कर्नाटक में जनसंख्या का प्रमुख पेशा बुनाई द्वारा परंपरागत विश्व प्रसिद्ध इकेट साड़ी बनाना था, जो शुद्ध कॉटन सिल्क या रेयॉन की होती थी और फ्लाई शटल से पिट लूम पर बनती थी। इसके अलावा ब्लाउज़ या चोली का कपड़ा भी अतिरिक्त ताना लेकर बुना जाता था। धारवाड़ और बीजापुर में आज भी हथकरघे की साड़ियाँ बुनी जाती हैं। परंपरागत कसूती कढ़ाई बॉर्डर पर लाल और लाल रंग के धागे, टॉप टेरी सर्ज से विस्तृत पल्लू और साड़ी के बीच का पूरा भाग बनाया जाता है। नमूने का आकार छोटा होता था तथा नमूनों की संख्या साड़ी की प्लीट्स की तरफ़ आते आते कम हो जाती थी। साड़ी में कुल साठ से लेके बहत्तर, सिक्सटी टू सेवन, सिक्सटी से लेके सेवेंटी टू मोटिफ होते थे, जो विभिन्न रंगों में रिपीट होते थे। पूरी साड़ी की बॉडी पर इन नमूनों को साठ से बहत्तर के बीच के जो भी नमूने हैं उनको अलग अलग रंगों में रिपीट किया जाता था। कसूती घरेलू कला के रूप में सामने आई, जिसके प्रति काम करने वाले जो व्यक्ति होते थे, मंदिर व इमारतें बनाते थे, उनकी स्त्रियाँ कुछ डिज़ाइन गोपुरम, दीपमाला, तुलसी वृंदावन, हुक्का, भगवान के विभिन्न रूप, पक्षी और पशुओं को लेकर कसूती बना लेती थी। यानी जो परिवार जिस तरह के परिवेश में काम करता था या उनके आसपास जिस तरह की दैनिक दिनचर्या होती थी, उसी तरह के डिज़ाइन वो कसूती में अपने ऐड कर लेते थे या बनाते थे। कसूती बीजापुर, धारवाड़, बेलगांव, जामखंडी आदि जिलों का प्रसिद्ध है। कसूती वर्तमान तक घरेलू स्तर पर ही की जाती है। यह ना तो औद्योगिक स्तर पर पहुँची, ना ही इसके लिए पॉलिटिकली बाज़ार में प्रभावपूर्ण स्थान बना सके, ना ही इसके आर्टिकल्स को उतनी वेटेज मिली जितनी अन्य कढ़ाइयों के आर्टिकल्स को मार्केट में मिली। यानी राजनीतिक, आर्थिक और सामाजिक रूप से इस कला को ज़्यादा प्रश्रय नहीं मिला। हाथ की कार्यकुशलता प्रत्येक व्यक्ति की अलग अलग होती है। प्रत्येक परिवार विभिन्न नमूनों को सूती वस्त्र पर बनाकर सैंपल के तौर पर संग्रह करता है। किशोर बालिकाएँ इन सैंपल्स को कसूती सीखते समय काम में लेती हैं। कसूती में नमूने पौराणिक कथाओं व वास्तुशिल्प में वास्तुशिल्प से लिए जाते हैं, जिनमें फ्लोरा फौना, पुरम, हुक्का, शिवलिंग, नंदी, चीता, लैम्पशेड्स, शिव का मुकुट, स्वास्तिक, सूरजमुखी, अनानास, रामचंद्र, नाग देवता, हाथी, घोड़े, तुलसी वृंदावन, हनुमान इत्यादि हैं। शिव, तोता, मोर, चिड़िया, मुर्गी, कबूतर, बतख, हंस, हिरण आदि के नमूने एवं बेल बूटे फूल पत्ती के साथ कढ़ाई में बनाए जाते हैं। मुख्य नमूनों में कमल, मीन मीन यानी मछली, रुई फूल, कॉटन का जो फूल होता है, अंगूर, केवड़ा, कलावर, डायमंड, बादाम, काले मोती और geometrical designs, coconut flowers, specifically रुद्राक्ष, बैंगन, धनिया, शतरंज के फ्लावर पॉट आदि इस तरह के डिज़ाइन इसमें बनाए जाते हैं। कुछ सीधे व किनारी के बॉर्डर में जो साड़ी का कुछ इंच होता है, वहाँ पर छोटे, मीडियम या लार्ज साइज़ में भी छोटे छोटे फ्लावर्स बनाए जाते हैं। साड़ी का जो सेंटर होता है उसमें लार्ज साइज़ के और बॉर्डर पर और किनारों पर छोटे साइज़ के डिज़ाइन बनाए जाते हैं, यानी स्मॉल साइज़ पैटर्न बनाए जाते हैं। कसूती के टाँके खड़े, आड़े और तिरछे होते हैं। इसकी विशेषता है कि डिज़ाइन कभी ट्रेस नहीं किया जाता, बल्कि सीधा बैक स्टिच से कढ़ाई शुरू की जाती है। स्टिचेस सादी, सूक्ष्म, जुड़ी हुई और सुंदर लगती हैं। अलग अलग नमूनों को अलग अलग स्टिचेस से बनाया जाता है। अच्छे काम के लिए दो से छः तार तक का धागा काम में लिया जाता है, परंतु धागा लंबा होना चाहिए ताकि बीच में जोड़ ना आए। इसमें काम आने वाली प्रमुख स्टिचेस हैं गवंती। कुछ स्टिचेस जो कसूती में काम आती हैं, क्योंकि इसमें कोई डिज़ाइन ट्रेस नहीं किया जाता, इसका जो बेस वस्त्र लिया जाता है अधिकतर वो मैटी का या खद्दर का होता है, जिसमें ताना बाना एक निश्चित पैटर्न पर बनाया हुआ होता है। बारीक बारीक मैटी भी आती है एक उसमें। इसमें जो स्टिचेस काम में लेते हैं उसमें गवंती, मुर्गी, नैगी और मेंथी, चार स्टिचेस मेन हैं। पहली है गवंती, सबसे सादी और प्रचलित स्टिच है, जो पहले एक बार रनिंग स्टिच लेकर दोबारा उसी पर रनिंग स्टिच बनाई जाती है। इसका गवंती का नाम कन्नाडा शब्द गोंटू नॉट यानी गांठ से जाना जाता है।
पहली रनिंग स्टिच के ऊपर जब दूसरी रनिंग स्टिच बनाई जाती है तो वो पहली रनिंग स्टिच के विपरीत कार्य और गति करती है। गवंती आड़ी तिरछी खड़ी दिशा में काम में ली जा सकती है। गवंती में पहले रनिंग स्टिच करते हैं। रनिंग स्टिच हम लोग जानते हैं कि इक्वल डिस्टेंस का फैब फैब्रिक छोड़ना और इक्वल डिस्टेंस का फैब्रिक उठाना सुई के द्वारा। तो उसमें जो डिज़ाइन बनता है उसमें एक स्टिच आती है, फिर उतना ही स्पेस छूटता है, फिर एक स्टिच आती है, इस तरह से बनता है। जब हम गवंती बनाते हैं तो एक बार रनिंग स्टिच करने के बाद उसी रनिंग स्टिच को वापस उसमें मूव करते हैं, हम दोबारा रनिंग स्टिच बनाते हैं उसके ऊपर, और इस बार जो पहले रनिंग स्टिच बनाई हुई है उसके विपरीत, यानी पहली रनिंग स्टिच में जो हमने जगह छोड़ी थी उसको हम उठाते हैं और जो हमने जहाँ स्टिच ली थी उस जगह को हम छोड़ते हैं, तो वो पूरी की पूरी जो लाइन है वो स्टिच से कवर हो जाती है। इस तरीके से काम किया जाता है। दूसरी है मुर्गी। यह जिगजैग रनिंग स्टिच है जो सीढ़ी का आकार दर्शाती है। यह गवंती के समान है पर कार्य स्टेप वाइज करती है। गवंती व मुर्गी का गवंती व मुर्गी का आ, काम साफ और सूक्ष्म होता है, जिससे डिज़ाइन राइट और रॉन्ग दोनों साइड एक जैसा दिखाई देता है। यानी जो भी स्टिच बनती है मुर्गी वो भी गवंती के समान ही होती है, मगर ये स्टेप वाइज काम करती है, यानी स्टेयर की तरह जिगजैग के रूप में ऊपर नीचे की तरफ मूव करती है, फ्लैट या सीधी रनिंग स्टिच नहीं होती। और दो इस इन दोनों स्टिचेस का जो काम होता है वो आगे और पीछे कपड़े के एक ही जैसा दिखाई देता है। इसमें छोटे छोटे नमूने जैसे स्क्वायर, रेक्टेंगल, ट्रायंगल, जिगजैग आदि बनाए जाते हैं। ये छोटे छोटे नमूनों को मिलाकर बड़ा ज्यामितीय डिज़ाइन तैयार कर सकते हैं। तीसरी स्टिच आती है नेगी। नेगी से तात्पर्य है कि वीविंग की तरह काम करना, यानी जो फैब्रिक है उस पर नेगी स्टिच का काम ऐसा दिखाई देता है ऑल ओवर पैटर्न जो वुवन डिज़ाइन के समान लगता है, यानी ऐसे लगता है जैसे कपड़े में ही बुनाई की हुई है उस डिज़ाइन की। नेगी सामान्यतः डबल स्टिच है, डार्निंग स्टिच है। यह लंबी व छोटी और सीधी रेखाओं के रूप में डायगोनल फ्लॉट्स पर कार्य करती है। डार्निंग स्टिच यानी डबल फ्लॉट में डार्निंग स्टिच काम में लेते हैं, जो लंबी छोटी और सीधी रेखाओं पर डायगोनल फ्लॉट्स पे काम करती है और एक तरह से कपड़े में वीविंग का या वुवन इफेक्ट देती है, मगर इसका जो इफेक्ट एक साइड होता है वो फैब्रिक के दूसरी साइड सेम नहीं होता। एंड लास्ट है मेहंदी। मेहंदी यह एक क्रॉस स्टिच है। यह भरवा कढ़ाई के काम आती है।
इसके द्वारा जो अन्य तीन जो स्टिचेस हैं, उनकी अपेक्षा इसमें अधिक लंबा धागा और अधिक समय लगता है। यह स्टिच भी वस्त्र के दूसरी तरफ़ समान प्रभाव नहीं देती। यानी क्रॉस एक तरह की क्रॉस स्टिच है जो मेहंदी है। क्रॉस स्टिच के रूप में इसको हम भरमा कढ़ाई के रूप में काम में लेते हैं, मगर इसका जो प्रभाव एक तरफ़ दिखाई देता है वो मुर्की और गवंती की तरह दूसरी तरफ़ दिखाई नहीं देता। इसमें धागा लंबा लेना पड़ता है और समय भी थोड़ा अधिक लगता है। धागा भी इसमें अधिक लगता है क्योंकि क्रॉस स्टिच है तो वो बार बार रिपीट होता है। प्राचीन काल में कसूती के लिए सिल्क का धागा साड़ी के पल्लू में से ही निकाला जाता था, जिससे डिज़ाइन एकदम फ्लैट, रिच और सुंदर लगे, यानी एकदम उसका कॉम्बिनेशन उस साड़ी के साथ में बैठे। परंतु वर्तमान में यह धागा मैसूर में उपलब्ध है। सूक्ष्म कढ़ाई के लिए एक तार का और भरवा कढ़ाई के लिए दो से छः तार का धागा काम में लेते हैं। धागे की संख्या वस्त्र के प्रकार, नमूनों और उसमें काम आने वाली स्टिच के आधार पर निर्भर करती है। कसूती के लिए मैटी कैनवास वस्त्र को प्राथमिकता दी जाती है। इसमें जो हम आधार वस्त्र लेते हैं वो कैनवास या मैटी बारीक और मोटी दोनों तरह की काम में ली जाती है। जिनकी वीविंग थोड़ी लूज़ या कॉम्पैक्ट होती है उनको काम में लेते हैं। कलर्स अगर हम देखें तो लाल, बैंगनी, नारंगी, हरा, पीला, काले बेस पर वाइट डॉट्स काम में लेते हैं। कलर कॉम्बिनेशन जब हम करते हैं तो red yellow, red blue, red green, red white, orange purple, pink purple, blue orange, green yellow, yellow white इत्यादि काम में लेते हैं। यानी ये सारे कॉम्बिनेशन के कलर काम में लिए जाते हैं। स्ट्रेट और डार्क कलर इसके लिए काम में मेनली लिए जाते हैं। जो डायरेक्ट कलर हैं, मतलब शेड्स काम में नहीं ली जाती, जो डायरेक्ट प्योर कलर हैं वही रंग इसके लिए काम में लिए जाते हैं। मगर फिर भी कसूती को हम देखें तो कसूती अन्य जो EMBROIDERIES हैं, जैसे यूपी का चिकन वर्क है या पंजाब की फुलकारी है या गुजरात के कच्छ काठियावाड़ की कढ़ाई है या राजस्थान का जारदोजी है, उस तरह से उतनी ज़्यादा फेमस नहीं है। ये पर्टिकुलरली मैसूर में ही फेमस है और वहीं पर वहीं से साड़ियों के रूप में बाहर निकलती है। शायद इसी इसके डिज़ाइन में जो सादगी है उसकी वजह से इसका ट्रेंड या इसको किसी भी तरीके का संरक्षण नहीं मिला, इस वजह से ये कला ज़्यादा प्रचलित नहीं हो पाई या लोकप्रिय नहीं हो पाई। मगर फिर भी इसके जो डिज़ाइन नमूने हैं वो अपने आप में बहुत ही अलग और आकर्षक होते हैं और ये कढ़ाई बहुत आसान तरीके से सीखी और आगे बढ़ाई जा सकती है। Thank you बच्चों।